Welcome back to computer teaching career by Rakhi Chaubey. इस वीडियो में हम लोग एंटोनियम सिनोनियम्स जो इम्पोर्टेंट, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, रिपीटेडली एग्जाम्स में फाइव टू सेवन टाइम्स आ चुके हैं, वैसे ही कुछ एंटोनियम सिनोनियम्स को प्रैक्टिस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। जैसे है कंसाइज, ठीक है, अगर कंसाइज की बात करो तो आपको इसको क्या कैसे याद करना होगा वो देखो, बिल्कुल ट्रिक के साथ याद करेंगे इसमें, ठीक है, क्योंकि कई बार क्या होता है जब आप एंटोनियम सिनोनियम या फिर वोकैब की बात कर लो या फिर वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस की बात कर लो, स्पेलिंग करेक्ट की बात कर लो, कितना भी बार आप प्रैक्टिस करके जाओगे तो एग्जाम में क्या होता है वो चीज़ें अपन मिस कर जाते हैं, है ना, एग्जैक्ट याद नहीं रह पाता है। लेकिन अगर आप इन्हीं चीज़ों को किसी स्टोरी के साथ या किसी ट्रिक के साथ अगर पढ़े होते हैं, सुने होते हैं किसी और की बातों से, तो वो एग्जैक्ट वर्ड भले ही आप भूल जाओगे एग्जाम्स में, बट जो स्टोरी होती है वो स्टोरी अपन को हमेशा याद रहता है। और जब स्टोरी याद रहता है तो ये बहुत ही हेल्प करता है उस सटीक ऑप्शन को फाइंड आउट करने में चारों में से कौन सा सही है, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ ट्रिक, जिस ट्रिक से मैंने याद किया था वो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। मे बी ये ट्रिक हेल्प करे आप लोगों को भी याद रखने में, और यदि ये ट्रिक नहीं हेल्प कर रहा है तो कहीं ना कहीं आप इससे नया ट्रिक बना सकते हो अपना, जो आपको ईजी लगे, ठीक है। अब देखिए पहला है कंसाइज। कंसाइज का मतलब होता है लघु, मतलब कोई भी चीज़ छोटा है। अब कंसाइज को कैसे याद रखना है, तो कंसाइज पढ़ने से आपको अगर प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा हटा के देखो तो कम साइज लग रहा है ना। अब क्या है, कोई भी किसी भी चीज़ का अगर कम साइज है मतलब क्या है, वो छोटा है, छोटा है मतलब लघु है वो। अब उसका आपको अपोजिट फाइंड आउट करना है, मतलब क्या होगा, वो लेंदी होगा, बहुत ही लंबा होगा। कोई चीज़ अगर छोटा है अब उसका अपोजिट ढूंढ रहे हैं तो क्या होगा, बहुत ही लंबा होगा। कम साइज का है तो डेफिनेटली वो लंबा होगा अपोजिट में। तो कंसाइज का याद रखना आपको क्या हो जाएगा, एंटोनियम्स लेंदी, ठीक है। तो ऐसे ही ट्रिक के साथ पढ़ेंगे सारे वर्ड्स, डेफिनेटली बहुत हेल्प करेगा एग्जाम्स में। रिपीटेडली ये पूछे गए हैं बार बार, मैं अगेन रिपीट कर रही हूँ, ये अगेन बहुत बार बार एग्जाम्स में आए हुए हैं। फिर क्या है, प्रूडेंट। प्रूडेंट को कहते हैं बुद्धिमान, हिंदी में इसको बुद्धिमान कहते हैं, ठीक है। अब प्रूडेंट को आप कैसे याद रखोगे, ये देखो प्रूडेंट से याद रखो प्रेसिडेंट, है ना, मिलता जुलता वर्ड है। प्रूडेंट को किससे याद रख लोगे आप, प्रेसिडेंट से याद रख लो। अब कोई प्रेसिडेंट है तो सीधा सा लॉजिक है, इंटेलिजेंट है, है ना, अब वो बुद्धिमान है। अब कोई प्रेसिडेंट है भैया तो हम लोग उसे मूर्ख नहीं कह सकते ना, मतलब कोई मूर्ख लोग नहीं बन सकता प्रेसिडेंट। तो इससे याद रखो कि प्रूडेंट मतलब प्रेसिडेंट जो इंटेलिजेंट है, बुद्धिमान है, ठीक है। तो इसका जस्ट अपोजिट क्या हो जाएगा, फुलिश है, बुद्धिमान है नहीं है वो तो क्या होगा, मूर्ख होगा, फुलिश है, अनवाइज। यहाँ पे प्रूडेंट का आपको सिनोनियम्स भी दिखने को मिल सकता है, क्या हो जाएगा, वाइज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे वाइज भी हो सकता है और प्रूडेंट दोनों ही याद रखना है। प्रूडेंट का वाइज सिनोनियम्स हो जाएगा, बाकी फुलिश, अनवाइज और केयरलेस ये तीनों क्या है, एंटोनियम्स हो जाएंगे, ठीक है।
और स्पेलिंग भी साथ के साथ करते जाओ आप, क्योंकि ये प्रूडेंट के स्पेलिंग भी पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अब है एबंडेंट। देखो एबंडेंट मतलब होता है कोई भी चीज अधिक मात्रा में है, ठीक है, प्रचुर मात्रा में है, मतलब बहुत ज्यादा ही अमाउंट में अवेलेबल है वो। अब इसका क्या अपोजिट वर्ड होगा, तो देखो एबंडेंट को याद कैसे रखना है आपको, तो एबंडेंट को देखो आप तो बोल के देखो पेप्सोडेंट से मिलता जुलता है। पेप्सोडेंट क्या है, एक कॉमन सा टूथपेस्ट है जो इजीली हर एक घर में क्या है अवेलेबल है, दस बीस रुपए की आती है, तो क्या है हर एक घर में अवेलेबल है। छोटा वाले पैक की बात करें तो एबंडेंट से आप कैसे याद रखोगे, पेप्सोडेंट से, जो कॉमन टूथपेस्ट है हर एक घर में इजीली अवेलेबल है। अब जो भी चीज अधिक मात्रा में अवेलेबल है, सस्ता है तो हर एक घर में अवेलेबल है। अपोजिट क्या हो जाएगा कि वो महंगा हो गया, महंगा हो गया तो बहुत ही कम लोगों के पास होगा, उसका कमी होगा, ठीक है। अब कमी होगा तो इससे क्या होगा, कमी का इंग्लिश अगर आप लोग याद हो कर सकते हो तो कर लो, स्कारसिटी होगा। बाकी इसका भी ट्रिक देख लो क्या है, स्कारसिटी मतलब कौन सी सिटी जहां पे कार हो, कार वाली सिटी। अब वैसी कार वाली सिटी है, ये क्या है बहुत ही कम होगा, बहुत ही कम जगह होते हैं, गांव ऐसे हैं जहाँ पे कार नहीं दिखेगा, तो सिटी में ही आपको क्या दिखेगा, कार दिखेगा, ठीक है। तो एबंडेंट पेप्सोडेंट से आपको याद रखना है, एबंडेंट को अधिक मात्रा में, प्रचुर मात्रा में वो अवेलेबल है, इजीली हर एक जगह अवेलेबल होगा। स्कारसिटी मतलब क्या है, उसका कमी है, ठीक है, या फिर राजस्थान में पानी की कमी है, आप इस तरीके से भी याद कर सकते हो कि वहां पे स्कारसिटी है किसका, वाटर का, ओके। नेक्स्ट है आपका समिट। समिट मतलब होता है शिखर, ठीक है, शिखर मतलब हो गया बिल्कुल टॉप पे है कोई भी चीज। अब देखो समिट को आप कैसे याद रखोगे, सुमित से। अगर एक एम आप इसका हटा दोगे तो क्या हो जाएगा, ये सुमित हो जाएगा। अब सुमित बहुत ही कॉमन नेम है, लड़कों के नेम में अगर आप देखो तो हर एक दस लड़के में आपको एक सुमित दिख जाएगा, तो यहाँ से आप याद रख सकते हो। इनफैक्ट आप सब में से ही बहुत लोग ऐसे होंगे जिनका नेम सुमित होगा और आप देख रहे होंगे वीडियो, तो आप अपने नेम से याद रख सकते हैं। आपके कोई फ्रेंड होंगे जिसका नेम सुमित होगा तो उससे भी याद रख सकते हैं, ठीक है। अब सुमित नाम का कोई फ्रेंड है जिसने बहुत ही अच्छा काम किया और वो टॉप पे पहुंच गया है ना, शिखर पे पहुंच चुका है, तो यहाँ से आप याद रख सकते हो कि समिट का क्या होगा, शिखर। अब कोई बहुत ही टॉप पे है, आपका दोस्त है वो बहुत ही टॉप पे है, तो बॉटम मतलब अपोजिट क्या हो जाएगा, बहुत टॉप पे गया मतलब पहले वो कहाँ था, नीचे था, नीचे से ही टॉप पे गया, तो क्या अपोजिट हो जाएगा इसका, बॉटम, ठीक है। समिट का मतलब शिखर हो गया और बॉटम का मतलब क्या हो गया, नीचे, ठीक है। नेक्स्ट है इंक्लूड। इंक्लूड का मतलब देखो बताने की जरूरत नहीं, इंक्लूड का मतलब होता है सीधा सीधा शामिल करना, ठीक है। अब जैसे आप आ, किसी भी चीज में, जैसे कोर्स में कुछ नया इंक्लूड हो गया कहते हैं ना, मतलब क्या, पहले से जो एग्जिस्टिंग था उसमें कोई चीज शामिल हो गया, तो अब इंक्लूड मतलब शामिल करना, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, ओमिट या फिर एलिमिनेट, दोनों ही दिखने को मिलेगा आपको एग्जाम में, तो ये आपको याद रखना है।
यहाँ से एक और क्वेश्चन आपको दिखेगा, देखो ओमिट का ये पूछ लेगा आपसे सिनोनियम्स, ठीक है, ओमिट का ये सिनोनियम्स पूछ लेगा आपसे, तो ओमिट का सिनोनियम याद रखना है, क्या हो जाएगा आपको, एलिमिनेट मतलब हटा देना, ठीक है, ओमिट मतलब हटा देना, एलिमिनेट मतलब हटा देना, ठीक है। तो इंक्लूड शामिल कर रहा है, सब सारी चीजों को आप शामिल कर रहे हो, ओमिट मतलब हटा देना, वहां से शामिल नहीं करना, उसका हिस्सा नहीं बनना, ठीक है। तो इंक्लूड का क्या हो जाएगा, ओमिट, एलिमिनेट। नेक्स्ट है ट्रांसपेरेंट। देखो ट्रांसपेरेंट का क्या होगा, पारदर्शी कहते हैं। ट्रांसपेरेंट मतलब होता है पारदर्शी, जिसको आप आर पार देख पाओ, ठीक है। बिल्कुल लाइट कलर का आप कपड़ा ले लो, वाटर का एग्जाम्पल ले लो, वाटर का कोई कलर क्या होता है, नहीं होता। अब वाटर का कलर नहीं है मतलब पारदर्शी है, वो आर पार आपको दिख जाएगा चीजें, है ना। तो इसका अपोजिट क्या होगा, अपारदर्शी, जहां पे आप नहीं देख पाओगे। ब्लैक कलर है, यहीं पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ब्लैक कलर, क्या इस ब्लैक कलर के पीछे क्या है वो नहीं दिख पाएगा। आंखों के ऊपर अगर अपन ब्लैक कलर का कपड़ा रख रहे हैं तो सामने की चीजें नहीं दिखाई देंगी, है ना। तो इससे आपको याद रखना अपारदर्शी मतलब ओपेक, ठीक है। ट्रांसपेरेंट मतलब पारदर्शी, चीजों आपको आर पार दिख रहा है। ओपेक मतलब क्या हो गया, आपको चीजें नहीं दिखेंगी उसमें, अपारदर्शी, ओके। नेक्स्ट है सिंथेटिक। देखो सिंथेटिक मतलब होता है बनावटी, सिंथेटिक मतलब क्या हो गया, बनावटी। सिंथेटिक का स्पेलिंग याद रखना, सिंथेटिक पे, सिंथेटिक से स्पेलिंग पे बेस्ड क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। तो सिंथेटिक का मतलब होता है बनावटी। अब देखो बनावटी आप कैसे याद रखोगे सिंथेटिक को, वो देख लो। आ, जैसे हमारी आ, मम्मी लोग होती है ना, माँ बहुत ज़्यादा वो लोग साड़ी पहनती है तो सिंथेटिक की साड़ी यूज करती है। यहाँ से आप याद रख सकते हो कि वुमेन्स का जो ड्रेस है उसमें सिंथेटिक के बहुत टाइप्स के कपड़े आते हैं, ठीक है। या फिर आ, जो मम्मी लोग हैं वो लोग सिंथेटिक का साड़ी जनरली यूज़ करती हैं, तो यहाँ से भी आप याद रख सकते हो। और साड़ी पे जो डिज़ाइन है, जैसे बनावटी डिज़ाइन है ना, आर्टिफिशियल डिज़ाइन होते हैं वो, तो यहाँ से आप याद रख सकते हो। सिंथेटिक का मतलब होता है बनावटी। अब इसका अपोजिट क्या होगा, नेचुरल होगा। आपको यहाँ से एक और क्वेश्चन करना है, सिंथेटिक का सिनोनियम्स कई बार पूछा जा चुका है और वेरी इंपॉर्टेंट, आप कितनी बार भी ये पूछा जा चुका है नहीं कह सकते, सात दस बार आ चुका है ये क्वेश्चन। तो सिंथेटिक का मतलब होता है आर्टिफिशियल, सॉरी ये इसका सिनोनियम्स है, ठीक है। सिंथेटिक का सिनोनियम्स अगर आपको दिखने को मिल सकता है वहां पे, आर्टिफिशियल होगा मतलब बनावटी चीजें हैं, अपोजिट क्या हो जाएगा, नेचुरल हो जाएगा, ओके। अब बात करते हैं डॉर्मेंट की। देखो डॉर्मेंट आपको याद रखना है, डोरेमन से सभी ने सुना होगा, सभी ने देखा होगा। अब डोरेमन कैसा था, बिल्कुल ही सुस्त नेचर का था, लेजी लेजी कामें करता था, है ना, तो आलसी था वो। तो डोरेमन से याद रखना है, डोरमेंट का मतलब होता है सुस्त होना, ठीक है। अब इसको कैसे याद रखें, कोई भी सुस्त है, बहुत लेजी है, तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, एक्टिव होगा, है ना। डोरेमन बहुत ही शांत था, सुस्त था, लेजी था, एक्टिव हो जाएगा इसका क्या अपोजिट वर्ड, ठीक है। तो डॉर्मेंट का अपोजिट क्या हो जाएगा आपका, एक्टिव हो जाएगा। ये मेरा अपना ट्रिक है जिससे इजीली याद था, और आपको भी ये ट्रिक अगर आप सुन के रखोगे ना, सिर्फ आपको अभी एग्जाम्स के टाइम एक बार पढ़ने की ज़रूरत है, इसको अभी देखना है इस वीडियो को, इसके बाद बार बार नहीं देखना है, रटना नहीं है, सीधा एग्जाम्स में एक बार आप देख के चले जाओगे ना तो ये चीज़ें ऑटोमेटिक याद रहेगा, ठीक है।
अब क्या है, रिपल्सिव। देखो रिपल्सिव का मतलब होता है घिनौना, है ना, किसी भी चीज़ को लाइक किसी को आप नहीं पसंद करो, उसकी हरकतें आपको पसंद नहीं है, कहते हैं तुच्छा हरकत करता है, ऐसा बोलते हैं ना। तो देखो रिपल्सिव मतलब हो गया घिनौना। अब इसका अपोजिट क्या होगा, घिनौना मतलब जिसको आप पसंद नहीं करते हो, तो वैसी चीजें जिसको आप पसंद करोगे यही तो उसका अपोजिट होगा। अब जिस अब जिसको आप पसंद करते हो उसको क्या कहते हैं, चार्मिंग कहते हैं, है ना, अट्रैक्टिव है कि वो उसको जनरली वो ऐसा दिखता ही है कि लोग उसको पसंद कर रहे हैं, या फिर बिल्कुल कूल एंड काम है, शांत स्वभाव का। तो ये तीनों तो सिनोनियम्स में आपको याद रखना ही होगा। काम है, चार्मिंग है और अट्रैक्टिव है, इनको आप सिनोनियम्स के तौर पे याद रखो। और रिपल्सिव मतलब घिनौना, इसका अपोजिट आपको दिखेगा काम, चार्मिंग और अट्रैक्टिव, ये तीनों में से कोई एक ऑप्शंस में दिखेगा आपको। ओके, अब नेक्स्ट है एग्रीमेंट। देखो एग्रीमेंट मतलब होता है समझौता करना, किसी से कोई डील साइन हुआ है, कोई एग्रीमेंट आपने साइन कर लिया, मतलब क्या हुआ कि आप जो चाहते थे सामने वाला राजी है उस चीज़ पे, उसके बाद हमने क्या किया, एग्रीमेंट पेपर पे साइन कर लिया कि ठीक है भैया हम दोनों राजी हैं, है ना। तो एग्रीमेंट का मतलब हो गया समझौता करना। इसका अगर अपोजिट आएगा, एंटोनियम्स आएगा, तो क्या आ जाएगा, डिसएग्रीमेंट आएगा, डिसएग्री आएगा, डिसेंट आएगा और डिस्कॉर्ड आएगा। ये चारों ही याद रखना है क्योंकि चारों में से कोई भी ऑप्शंस में दिखेगा। अब कैसे फाइंड आउट करेंगे तो उसका ट्रिक देख लो। अगर एग्रीमेंट का बात करेगा ना तो कोई भी अगर एंटोनियम्स दिया है ना तो उसमें आपको डिस कॉमन है। देखो चारों में आप देखो डिस क्या है, कॉमन है, ठीक है, डिसएग्रीमेंट, डिसएग्री, डिसेंट, डिस्कॉर्ड, तो ये आपको दिखेगा। और अपन ने इंग्लिश का सीरीज जब कर रहे थे तो याद हो डिस्कॉर्ड अपन ने पढ़ा भी था, इसका एंटोनियम्स क्या होगा और एग्रीमेंट था वहां पे आंसर, ठीक है। तो ये बहुत ही रिपीटेडली एग्जाम्स में आए हु आए हुए ही सारे एंटोनियम सिनोनियम्स है। इसका एक सीरीज मैं बना दूंगी, अभी तीन चार वीडियोस दे दूंगी, सफिशियंट होगा एंटोनियम सिनोनियम के लिए। ओके, नेक्स्ट है टर्मिनेट। टर्मिनेट का मतलब होता है खत्म करना, ठीक है। टर्मिनेट का मतलब क्या हो गया, खत्म करना। जैसे नहीं कहते उसको किसी को लाइक जॉब से टर्मिनेट कर दिया, ठीक है, टर्मिनेट कर दिया मतलब उसकी जॉब चली गई, खत्म कर दिया, अब वो जॉब नहीं है उसके पास, है ना। तो अब टर्मिनेट को आप मूवी से भी याद रख सकते हो, टर्मिनेट मूवी अगर देखा हो आप लोगों ने तो मूवी के नेम से भी याद रख सकते हो। अब टर्मिनेट का अपोजिट क्या हो जाएगा, बिगिन, मतलब शुरुआत करना। यहाँ से तो उसकी सारी चीजें खत्म हो गई, अब खत्म हो गई भाई तो नया स्टार्ट करेंगे, है ना। तो टर्मिनेट का अपोजिट क्या हो गया, बिगिन। ओके, नेक्स्ट है एफ्लुएंस। देखो एफ्लुएंस का मतलब होता है अमीरी, ठीक है, एफ्लुएंस का मतलब होता है अमीरी, बताने की जरूरत नहीं है हमारे देश में अमीरी और गरीबी के बीच की रेखा, तो यहाँ से आपको सीधा सीधा वर्ड याद रहेगा, भाई बहुत ज्यादा अमीर है, बहुत ज्यादा गरीब भी है, है ना। तो एफ्लुएंस का मतलब होता है क्या, अमीरी, और अमीरी का जस्ट अपोजिट पॉवर्टी हो गया, मतलब गरीबी हो गया, इसको पॉवर्टी भी बोलते हैं। कई जगह आपको पुअर भी दिख जाएगा, तो आप पुअर से याद रखो, कहीं पुअर दिखा तो आप पुअर सेलेक्ट कर लेना, अदरवाइज पॉवर्टी हो जाएगा, ठीक है। तो एफ्लुएंस का मतलब अमीरी और इसका अपोजिट आपको गरीबी याद रखना है, पॉवर्टी इंग्लिश याद रखना है, ठीक है। इसका सिनोनिम्स पुअर्स भी दिख सकता है आपको वहां पे। तो आज के इसमें इतना ही था।
आई होप अच्छा लगा हो ये ट्रिक आप लोगों को। इस ट्रिक, ये मेरा ट्रिक था, आप लोग इसी में कुछ अपना ट्रिक याद करके, अपना ट्रिक ऐड करके और याद रख सकते हैं, ठीक है। तो आई होप, अ, ये हेल्पफुल हो आप सभी के लिए। Thank you so much for attending the class. फिर ऐसे ही नेक्स्ट सीरीज में मिलेंगे, ओके।